आज आपको मधुमेह यानी कि Diabetes के रोग के बारे में बताएंगे, इसका इलाज बताएंगे कि Ayurved से हम कैसे इस रोग को मिटा सकते हैं। एलोपैथी में जो दवाई दी जाती है वो आदमी को दवाई खाने के साथ साथ उसको कंट्रोल करके उसको एक तरह से मतलब मेंटेन करके रखता है, लेकिन आप दवा कम कर दो तो फिर वो बढ़ जाता है ज़्यादा, तो वो बैलेंस रहता है। कोई आपको एक भी एलोपैथी की मरीज़ ऐसा नहीं मिलेगा जिसको वो एलोपैथी लेता हो और उसका Diabetes कंट्रोल हो गया हो, और कंट्रोल होते होते वो मेंटेन करके चलते हैं और वो क्योर नहीं कर पाते हैं। जो आदमी Diabetes का गोली खा रहा है Diabetes के लिए तो वो पूरा लाइफ लॉन्ग ही खाता रहता है। तो उसका इलाज क्या है? इसका इलाज Ayurved में है। इसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो मैंने यहाँ पे जो सब रखे हैं ये सब आपको पैकेट की फॉर्म में या जूस की फॉर्म में ये पैकेज्ड आपको मिलेगा, लेकिन नेचुरल तरीका क्या है इसको खाने के लिए ये हम पहले जानते हैं। आपको अगर Diabetes है तो आप क्या करेंगे, हर रोज़ सुबह ये तीन चीज़ों को जूस लेना है आपको। ये है खीरा, ये करेला और ये टमाटर। ये तीन चीज़ों का जूस बनाना है आपको और जूस बना के इसको पीना है। ऐसे करने से आपका Diabetes रोज़ ये आप करें, पहले सात दिन का प्रयोग करें, फिर आप Diabetes चेक करें कितना घटा है, फिर आप जान सकते हैं कि इसका लाभ आपको मिलता है कि नहीं मिलता है। फिर इसको करने के बाद रोज़ आप एक प्रयोग कर सकते हैं, घरेलू उपाय है। ये मैंने मेथी का दाना ले, ले, ले रखा है। ये मेथी को आपको रात को एक चम्मच एक ग्लास पानी में भिगो के रख देना है, फिर उसे सुबह वो पानी को पी जाना है और ये जो मेथी का दाना है इसको चबा के खा लेना है। इसका प्रयोग आप एक महीने तक भी कर सकते हैं और फिर देख सकते हैं कि आपका कम हुआ कि नहीं। सात दिन में भी आप चेक कर सकते हैं कि आपका Diabetes में थोड़ा-थोड़ा लाभ भी हो रहा है। इसके साथ ही आप मेडिसिन की बात करेंगे तो पतंजलि का जो कंपनी है दिव्य फार्मेसी, जो कि पतंजलि का मेडिसिन बनाता है, तो उस कंपनी का एक आता है Madhunasini Vati, जो कि एक पैकेट में लगभग तीस दिन के लिए रहता है। आप इसका प्रयोग भी कर सकते हैं। और इसका प्रयोग कैसे करें, आपको खाली पेट दो दो गोली खाना है सुबह, अगर ज़्यादा Diabetes रहता है तो। अगर ज़्यादा Diabetes नहीं है तो आपको एक एक गोली खाना है, लेकिन पतंजलि के जो वैद्य हैं उनके उनके संपर्क करने के बाद आप ये खा सकते हो। तो ये पैकेट की फॉर्म में रहता है Diabetes की गोली, आप उसे खाने के बाद आपका Diabetes कंट्रोल नहीं, आपका Diabetes क्योर हो सकता है। उसके साथ ही हमने जो गिलोय है, जो कि हमारा इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाता है, और गिलोय में आप गिलोय का सेवन भी कर सकते हो। गिलोय का जूस रोज़ आप ले सकते हो पानी के साथ गिलोय के जूस को। अगर गिलोय का जूस ना मिला हो तो गिलोय का tablet भी ले सकते हो, ये बहुत कड़वा होता है और Diabetes भी कंट्रोल कर सकता है। इसके साथ आप घरेलू जो उपाय है उसमें जामुन की गुठली को आप पाउडर बना के खा सकते हो। अगर जामुन की गुठली ना मिले तो आपके डाइजेशन के लिए सबसे अच्छा होता है ये जामुन का विनेगर, उसको जामुन सिरका भी बोलते हैं। इसको आप ले सकते हो। इसको आप खाने के बाद भी दो दो चम्मच ले सकते हो पानी के साथ। तो ये खाने से आपका डाइजेशन बहुत इजी हो जाता है। पहले हम जानेंगे कि हमारा Diabetes क्यों होता है। हमारा Diabetes इसलिए होता है क्योंकि हमारा जो पैनक्रियाज होता है उसमें से जो हमारा पैनक्रियाज में से एक बीटा सेल्स आता है तो वो वीक हो जाता है। तो हमारा Diabetes का जो जो भी प्रॉब्लम्स है Diabetes की वजह मतलब आपका स्ट्रेस का लेवल बढ़ने से हो गया, आपका मोटापा के कारण हो गया, जेनेटिक हो गया, तो सबका एक ही मतलब पैनक्रियाज से आपका जो इंसुलिन आना बंद हो जाए या कम हो जाए, इसके कारण से हमें Diabetes हो जाता है। तो इसका सल्यूशन योग में है। आप अगर योग जानते हो तो मंडूकासन करें, कपालभाति ज़्यादा करें, नौकासन करें, पेट वाला जितना भी आसन हो वो आसन Diabetes के लिए बहुत लाभकारी होता है। तो आप वही आसन करें और उसके साथ आप ये सब चीज़ों का प्रयोग करें। जैसे आपका ये हो गया खीरा, करेला, टमाटर, इसका जूस लें। जैसे बता रहा था आपको ये मेथी का दाना को भिगो के रख के उसे लें। ये आपका हो गया गिलोय का जूस, नहीं तो आपका जामुन का जो विनेगर, जामुन के सिरका बोलते हैं उसे, नहीं तो आपके Madhunasini Vati की दो दो गोली लें, तो इसमें से कम हो सकता है। लेकिन आप इसको लेने से भी और लाभकारी तब होगा जब आप योग करेंगे। आप योग कीजिए, योग में बहुत शक्ति है। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा Diabetes के लिए कौन-कौन सा आसन और कौन-कौन सा प्राणायाम जरूरी है, आप उसे बहुत देख के करें। लेकिन Diabetes के जो रोगी हैं वो अपने खाने पे ध्यान दें, उनका खाना कैसा होना चाहिए। देखिए, भारी चीज़ खाएंगे तो वो डाइजेशन होने में दिक्कत होता है, इसलिए आपको ये जामुन सिरका देते हैं। लेकिन हम भारी चीज़ें खाएं क्यों? भारी चीज़ों को पहले कम करें, ज़्यादा तला हुआ तो उसको बंद कर दें कि कुछ दिन तक, थोड़ी थोड़ी मात्रा में खाना लें, फल ज़्यादा लें, खीरा जैसे तरबूज हुआ उसको ज़्यादा मात्रा में लें और बाकी खाना थोड़ा कम कर दें। तो अनाज कुछ दिन तक थोड़ा सा कम कर सकते हैं और दाल सब्जी में ज़्यादा खा सकते हैं हम, ताकि हमारा मेंटेन होके रहे, Diabetes ज़्यादा ना बढ़ पाए। खाना सिंपल सा खाना हो ताकि वो आराम से मतलब डाइजेस्ट हो सके, इस तरह का खाना खाएं। और जो लोग मांसाहार करते हैं Diabetes वाले, वो मांसाहार तो किसी को नहीं करना चाहिए, लेकिन आपको अगर Diabetes है तो आप भी मांसाहार बंद कर सकते हैं, तो आपका Diabetes एक महीने में कंट्रोल नहीं, क्योर हो सकता है। बस आपको योग करना है और ये घरेलू उपचार ये आपको पालन करना है ताकि आपका Diabetes कंट्रोल हो सके। इसीलिए सब लोग रोज़ योग कीजिए, योग के साथ साथ Ayurved का सेवन कीजिए। हाँ, अगर आप इसको ले सकते हैं तो पहले सात दिन में आपका एलोपैथी की गोली भी आप बंद कर सकते हो, लेकिन ये अच्छा रहेगा कि आप पतंजलि का, जैसे मैं आपको दिखा रहा था ये सब, आप पतंजलि का कोई भी वैद्य से परामर्श कर सकते हो, लेकिन योग करने के साथ साथ अगर आप इसे लेंगे तो आपकी एलोपैथी की दवाई भी छूट जाएगी और आपका जो Diabetes की बीमारी है वो लगभग सात से पंद्रह दिन, एक महीने में आपका Diabetes कंट्रोल नहीं, क्योर हो सकता है। बस आपको ये सब मान के चलना है कि योग करना है और खाने पे ध्यान देना है, संतुलित सात्विक आहार लेना है, मांसाहार नहीं करना है, वेजिटेरियन बनना है और इसके साथ साथ ये घरेलू जो नुस्खे है उसको पालन करना है, तो फिर हमारा Diabetes अच्छा हो सकता है। लगभग भारत में हर घर में एक आदमी को तो Diabetes का पेशेंट मिल भी जाएगा आपको। अगर ये आप पालन करेंगे तो आपका Diabetes क्योर हो सकता है।